After going through this video, you will be able to understand and customize components using props. Hi, welcome back. अभी तक हमने दो कंपोनेंट्स को क्रिएट किया है जो सेम कंटेंट को डिस्प्ले करते हैं। अब अगर हमें इस कंटेंट को customize करना हो तो फॉर एग्जांपल मुझे ये फर्स्ट हेडिंग की तरह चाहिए और ये सेकंड हेडिंग की तरह चाहिए। So how can we do that? Well, content को customize करना ईजी है और उसके लिए हमें Props को समझना होगा। Props और प्रॉपर्टीज ऑफ अ कंपोनेंट वो इंफॉर्मेशन होती हैं जिसे हम कंपोनेंट में पास कर सकते हैं, बिल्कुल वैसे ही जैसे हम फंक्शन में आर्ग्यूमेंट्स पास करते हैं। जिस इंफॉर्मेशन को हम पास करते हैं उसे हम फर्दर कंटेंट को customize करने के लिए यूज करते हैं। Let us understand how. तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि हमने कस्टम कंपोनेंट्स टैग्स में हेडिंग Props को एट्रीब्यूट्स की तरह कंपोनेंट्स में पास किया है। The props are then passed the values as first heading and second heading. Also आप Props को कोई भी नाम दे सकते हैं। Props को नेम करने में कोई लिमिटेशन नहीं है। Now that we have passed props to a component, तो अब हम Props को वेरिएबल की तरह कंपोनेंट में यूज कर सकते हैं। तो अब हमारे कंपोनेंट फंक्शन को react से डिफॉल्ट आर्ग्यूमेंट मिला है, जो एक ऑब्जेक्ट है जिसमें कंपोनेंट को पास किए गए सारे Props की लिस्ट है। एज अ गुड प्रैक्टिस हमने आर्ग्यूमेंट को Props नाम दिया है, पर आप इसे कोई भी नाम दे सकते हैं। अब क्योंकि यहाँ पर Props एक ऑब्जेक्ट है, अगर हमें इसे एक्सेस करना है तो हम डॉट ऑपरेटर को यूज करके इसे एक्सेस कर सकते हैं। अब हमने Props को एक्सेस कर लिया है तो हम उन्हें किसी भी तरीके से यूज कर सकते हैं। मैंने इसे JSX एक्सप्रेशन की तरह कर्ली ब्रेसेस के अंदर h1 HTML tag के कंटेंट के लिए यूज किया है। तो आगे बढ़ने से पहले चलिए अपने पूरे कोड को देखते हैं। So this is our HTML file और ये हमारा app.js कोड है जहां पर दो कंपोनेंट्स हैं, बॉक्स और ऐप। तो चलिए कोड को एग्जीक्यूट करते हैं। There you go. आप देख सकते हैं कि हम Props को यूज करके कंटेंट को customize करने में सक्सेसफुल रहे। और अगर आपको इसे प्रीवियस आउटपुट से कंपेयर करना है जहां हमने Props को नहीं यूज किया था, तो आप डिफरेंस को ऑब्जर्व कर सकते हैं।